आप सभी का maths with jay singh में बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि हम बात कर रहे थे टाइम एंड वर्क के जो लेक्चर हैं हो चुके थे लगभग कंप्लीट, और उसके बाद बेसिक लेक्चर जो बचा था pipe and cistern का बचा था, पाइप और टंकी। पाइप और टंकी क्या होती है, ये सारे के सारे question same time and work जैसे ही होते हैं। इसमें I think बहुत ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं होगी मुझे, आप लोग बिल्कुल आराम से समझ लोगे। क्या होता है इसमें, टाइम एंड वर्क में क्या होता था कि कोई काम करता था, जितने लोग भी थे काम करते थे, कोई बिगाड़ने वाला आदमी नहीं होता था, काम बिगाड़ने वाला नहीं होता था। लेकिन पाइप और सिस्टम में क्या होता है कि कुछ पाइप भरेंगे, कुछ पाइप खाली करेंगे, मतलब कुछ लोग काम करेंगे, कुछ लोग काम बिगाड़ेंगे, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर दोनों काम चलता है, प्लस वाला भी और माइनस वाला भी, ठीक है। तो इस सेशन को बहुत ध्यान से देखिएगा और ये बहुत अच्छे से समझ में आएगा और बहुत ही बेसिक से समझाएंगे। और I think अगर आप लोग आराम से देखो तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। चलिए तो पहला क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। इस सेशन का पहला क्वेश्चन ये रहा, ठीक है। तो इसमें बोल रहा है कि देखो, इसमें मेन बात क्या होती है कि जो भरेगा उसे पॉजिटिव समझेंगे और जो खाली करेगा उसे नेगेटिव, बाकी सारा का सारा काम टाइम एंड वर्क जैसा ही करेंगे। कह रहा है कि पाइप ए किसी टैंक को 12 मिनट में और पाइप बी उसे 15 मिनट में भर सकता है और सी उसे 6 मिनट में खाली कर सकता है। एलसीएम कितना होगा, 60। टोटल वर्क को निगेटिव नहीं लिखेंगे, इसका जो होगा एफिशिएंसी कितनी आएगी, 5 आएगी, 4 आएगी और माइनस का 10 आएगी, ठीक है ना। 5, 4 और माइनस का 10 आएगा, ठीक है। तो कह रहा है कि जब तीनों पाइप एक साथ खोला जाता है तो टैंक कितने समय में भरेगा, मतलब अगर खाली है तो कितने समय भर में भरेगा, अगर भरा है तो कितने समय में खाली होगा, ठीक है। तो ये तो हमें देखने के बाद चल पता चलेगा कि क्या हो रहा है। जब तीनों एक साथ खोला जाएगा तो इफिशियंसी बताना जरा, 5 4 9 प्लस हो रहा है और ये माइनस दस, तो टोटल मिलके कितना हो गया, 5 और 4 9 और माइनस दस, माइनस का 1 हुआ क्या। अगर सारी इफिशियंसी को हम प्लस करेंगे तो प्लस करने के बाद रिजल्ट क्या आ रहा है, एफिशिएंसी क्या आ रही है, निगेटिव, माइनस का 1। तो हमें टाइम क्या होगा, मैंने बोला था कि टाइम इक्वल टू होता है टोटल वर्क अपान एफिशिएंसी। तो ये माइनस क्या दिखा रहा है कि खाली करना है, यहाँ पर लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो ये 60 क्या आएगा, मिनट आएगा, ठीक है ना, 60 मिनट इसका आंसर होगा, ठीक है। और ये खाली करेगा, ठीक है ना, निगेटिव आ रहा था इसलिए हम बोलेंगे कि ये खाली कर रहा था। चलिए तो अगला क्वेश्चन पे हम चलते हैं।
ये रहा अगला क्वेश्चन। आप लोग पहले खुद से भी सॉल्व किया करिए और मैं इसकी पीडीएफ भी दे दूंगा और उसके बाद आराम से आप देख सकते हो। और मैं डेली मॉर्निंग में क्या कर रहा हूँ कि पाइप एंड शाम को तो मेरा बेसिक लेक्चर चल रहा है जो कि टॉपिक वाइज चलेगा, और मॉर्निंग में मैं daily RRB PO clerk की अभी वैकेंसी आई है तो उस पर बेस्ड मैं पैंतीस क्वेश्चन, तीस क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन जितना भी हो जा रहा है वो मैं डेली का डेली वेट डालता जा रहा हूँ। और उसको आप लोग देखा करिए, जैसे जो बैंकिंग के लिए प्रिपरेशन कर रहा है वो तो देख ही सकता है और उसमें एसएससी वाले भी देख सकते हैं। मैं पूछ रहा हूँ कि आप मैं यहाँ पर जो करा रहा हूँ अभी ये किसके लिए, बैंक में आएगा कि एसएससी में आएगा, आप नहीं बता सकते क्योंकि ये दोनों में आता है, ठीक है ना, ये pipe and cistern दोनों में आता है। तो मैं जो अगर बैंक का बैंक के लिए पढ़ाऊँगा उसमें maths में, वो तो एसएससी में भी आएगा। बैंक में एक ही टॉपिक तो अलग होता है, बैंक में एक ही टॉपिक तो अलग होता है, इनइक्वलिटी, और उस इनइक्वलिटी को भी आप देखो तो अलजेब्रा में काम आ जाएगा। तो फिर चेंज क्या हुआ, ठीक है ना। और जब मैं नंबर सीरीज पढ़ाऊंगा तो वो तो उसमें भी होता है रीजनिंग में, ठीक है ना, एसएससी के रीजनिंग में। तो ये एसएससी बैंक बहुत अलग नहीं है, एसएससी में एक ही, एसएससी में थोड़ा सा बढ़ जाता है, क्या हो जाता है एडवांस में, तो उसको उसको बैंक वाले नहीं देख सकते, देखना चाहे तो देख सकते हैं, मतलब उनके काम का नहीं होता है, केवल एक मेंसुरेशन ही थोड़ा बहुत काम लायक होता है, ठीक है ना। तो आप लोग देखा करो अर्थमेटिक तो दोनों लोग देखा करो, जो बैंक की प्रिपरेशन करते हैं, जो एसएससी की, दोनों के लिए काम देगा, ठीक है ना। कोई एक लोग के लिए डिपेंड ना रहो, ठीक है, कि ये ना कि इसका नाम का, मैं इसी वीडियो को अगर दूसरे के नाम से डाल दूँ, और बहुत लोग डालते भी हैं, लेकिन मैं नहीं करने वाला, मैं एक ही सीम सिंगल टॉपिक दूंगा। क्या ये बैंक के लिए है कि एसएससी के लिए, ऐसा नहीं देने वाला। चलो तो दूसरा क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। I think आप लोग बहुत समझदार हो, <laughs> ठीक है ना, आ, समझते हो सारी बातों को, और मुझे नहीं लगता कि आप लोग को बहुत ज़्यादा समझाने की ज़रूरत है। चलो भाई, तो ये दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दो पाइप ए और बी तीन और छः मिनट में भर सकते हैं, ठीक है ना। तो मैंने बोला था स्टार्टिंग में कि ये ए और बी लिखने वाली आदत छोड़ दो, तीन मिनट छः मिनट भर सकते हैं और सी से चार मिनट में खाली कर सकता है। हमें पता है कि ये ए होगा, ये बी होगा, ये सी होगा, क्या हमें लिख करके दिखाने की ज़रूरत है? देखो मैं ये छोटी छोटी बात से ही टाइम बचेगा, ठीक है ना, ठीक है, ये छोटी छोटी बात से टाइम बचेगा। अरे अगर ये मैं तीन छः और माइनस चार भी नहीं लिखता तो और टाइम बचता। देखो कैसे, हमें पता है कि ये तीन है, ये छः है और हमें ये चार लेना है, तो इनका जो एलसीएम होगा वो कितना होगा, माइंड में पहले वही सोच लो, एलसीएम ही सोच लो। एलसीएम बारह हो गया, ठीक है, बारह होगा तो तीन मिनट में भर रहा है बारह, तो इफिशियंसी क्या होगी चार, दूसरे की इफिशियंसी दो और तीसरे की इफिशियंसी तीन, और वो भी निगेटिव का।
तो अगर इतना काम करें तो हमें क्या बच गया, हम ये नहीं लिखे, ये नहीं लिखे, ये नहीं लिखे, तीन मिनट, छः मिनट और चार मिनट, इतना बात हम नहीं लिख रहे हैं। तो आप बताओ अगर इतना बात अगर हम नहीं लिखेंगे तो हमारा तीन सेकेंड ही बचा, चार सेकेंड ही बच रहा है, तो बच तो रहा है ना। तो आप लोग इस बात को केयर करिए। मान लो कि जहाँ कहीं थोड़ा डिफ़िकल्ट नंबर होता है तो वहाँ पर लिखना पड़ जाता है, आदत हो चुकी है क्योंकि हमारी, तो चलो ठीक है, उस आदत को धीरे धीरे छुड़ा लो, लेकिन जहाँ पर ईजी है उसको तो लिखो, ठीक है ना। चलो तो आगे देखते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। कह रहा है कि ए, बी और सी एक साथ खोला जाता है, दो मिनट के बाद सी को बंद किया जाता है। तो दो मिनट के बाद बंद किया जाता है, दो मिनट तक तो तीनों चल रहे हैं ना। देखो दो मिनट तक तो तीनों चल रहे हैं। अच्छा जब तीनों चलाएंगे तो देखो कंबाइंड एफिशिएंसी क्या हो रही है, चार दो छः, छः में से तीन घटेगा तो तीन, एफिशिएंसी है तीन, दो मिनट चलाया तो कितना भर गया, छः, ये क्या हो गया, भर गया। मैं इसको प्लस लगा दे रहा हूँ, ठीक है ना, मैं इस पर प्लस लगा दे रहा हूँ ताकि वो पता चले कि भरा है, ठीक है। उसके बाद अब सी को बंद कर दिया जाए। अब ये काम करना बंद कर देगा तो काम कौन करेगा, ए और बी, ठीक है ना। कौन काम करेगा, छः काम करेगा, देख लो ए और बी का मतलब छः, छः काम करेगा। अच्छा ये बताओ छः यूनिट भर चुका है, छः यूनिट और भरना है इनसे, इनसे छः यूनिट भरना है तो एक मिनट में भर जाएगा क्या, ठीक है ना। तो दो मिनट इधर चला है, एक मिनट में हम छः लीटर छः यूनिट और भर सकते हैं, ठीक है। तो ये टोटल टाइम कितना लगा इसे, तीन मिनट। अगर ये क्वेश्चन में ये पूछा रहता कि बचे हुए पार्ट को कितने मिनट में भर सकता है तो एक मिनट बोल लेते, लेकिन टोटल अगर पूछे जाएगा तो हम बोलेंगे कि तीन मिनट लग रहा है, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। बिल्कुल आराम आराम से ये क्वेश्चन हो जाएंगे। पाइप एंड सिस्टम बहुत लेंदी चैप्टर नहीं है, बहुत आसानी से हो जाता है। चलो आप इसे सॉल्व करना। दो पाइप ए और बी दस और पंद्रह मिनट में भर सकते हैं, लेकिन सी से पाँच मिनट में खाली कर सकता है। तो क्या आप इसका एलसीएम तीस सोच सकते थे क्या, बोलो? तीस सोच सकते थे तो ये तीन होगा पहले वाले का, दूसरे वाले का दो होगा और तीसरे वाले का क्या होगा, माइनस का छः। देखो स्टेप बचाओ, थोड़ा थोड़ा ही लेकिन सही स्टेप बचाओ। कह रहा है कि ए और बी चार मिनट के लिए खोला जाता है, उसके बाद सी को खोला जा रहा है, ठीक है ना। अभी स्टार्टिंग में सी को नहीं खोला गया है। तो ए और बी का मतलब पाँच, पाँच को खोला गया है कितने मिनट के लिए, चार मिनट के लिए। तो कितना भर लेगा भाई, बीस, ठीक है। अभी और कितने भरना हो गया, दस लीटर और भरना था, इसको लीटर समझो या कुछ भी समझो यूनिट, ठीक है ना। अब क्या कह रहा है कि पाँच जो था चार मिनट तक चला है, अब बोला जा रहा है कि सी को भी खोला जाता है। तो जब सी खुलेगा तो कंबाइंड एफिशिएंसी देख के जरा बताओ कितना होगा, माइनस का एक होगा क्या, तीन दो पाँच और ये माइनस छः, क्या होगा? माइनस का एक। तो अब देखना, अब टैंक भरेगा नहीं, अब खाली होगा, क्योंकि हमारी जो एफिशिएंसी है वो निगेटिव आ रही है। तो जो खाली होगा वो कौन सा खाली होगा, तीस वाला पार्ट या बीस वाला पार्ट? मैं पूछूँ तो क्या बोलोगे आप? आप बोलोगे कि तीस वाला पार्ट? नहीं, बिल्कुल नहीं। क्या होगा? बीस वाला पार्ट। भाई जो टैंक खाली था उसे बीस लीटर भरा गया है, तो जो टैंक में पानी भरा है वही तो खाली होगा। तो भरा कितना है? बीस, खाली करना है कितना? बीस, ठीक है ना। और इफिशियंसी कितनी? एक। तो टाइम क्या होगा? बीस बटे में एक, यानी कि बीस मिनट, ठीक है। इसको नहीं भर रहे ना, वो तो टोटल कैपेसिटी दी गई है टैंक की, लेकिन भरा कितना है? बीस, तो जो भरा है उसी को हम खाली करेंगे, ठीक है। अगले पे हम चलते हैं। ये ये जबरदस्त क्वेश्चन है। ये एक बहुत ही बुरा इंसान था, ठीक है ना। एक ए जो है बना रहा था, बी उसे क्या कर रहा था? बिगाड़ रहा था। ये कौन सी बात होती है? होते हैं दुनिया में कुछ ऐसे लोग भी। तो कह रहा है कि ए जो है किसी काम को सोलह दिन में बना सकता है, यहाँ पर लिख कर दिखा देते हैं, ठीक है ना। बी जो है आठ मिनट में बिगाड़ सकता है। एफिशिएंसी क्या होगी? एक और माइनस का दो, ठीक है ना। कह रहा है कि ए ने पाँच दिन तक काम किया, ए पाँच दिन तक काम करेगा तो मैं लिख दे रहा हूँ पाँच दिन में, पाँच दिन में कितना काम हुआ? प्लस पाँच, एक की एफिशिएंसी से पाँच काम करेगा। अगले दो दिन ए के साथ बी भी शामिल हो जाता है, यहाँ पर बोल रहे हैं ना। अच्छा, ए के साथ बी शामिल हो जाएगा तो एफिशिएंसी क्या होगी? माइनस की एक, ठीक है। तो अगले दो दिन में क्या होगा? माइनस का दो बनेगा, ठीक है ना। तो अभी तक रिजल्टेंट क्या रहा हमारा, रिजल्ट क्या रहा कि प्लस तीन बन चुका है, ठीक है ना। देखो पाँच बना, दो बिगड़ गया, तो क्या रिजल्ट क्या आ रहा है? प्लस का तीन आ रहा है, ठीक है। ये तो माइंड में सोच सकते हैं बहुत जल्दी जल्दी। अभी कह रहा है कि बची हुई संरचना सोलह थी, टोटल क्या था? टोटल वर्क सोलह था, तीन बना हुआ है अभी फिलहाल, तीन बना हुआ है, तो तेरह और बनाना है और एक की एफिशिएंसी से बनाना है, तो तेरह दिन और लगेंगे। बची बची हुई संरचना, ये आंसर होगा, ठीक है ना। टोटल नहीं काउंट करेंगे। बची हुई संरचना को ए कितने दिन में बना सकता है? तो तेरह दिन में, ठीक है। ये बिल्कुल आसानी से लगेगा, बहुत घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये क्वेश्चन है और इसमें अच्छे अच्छे क्वेश्चन भी होंगे, आप लोग देखते रहिएगा। कह रहा है कि दो पाइप ए और बी बीस और चौबीस मिनट में भर सकते हैं। सी है दो लीटर खाली कर सकता है पर मिनट, ठीक है ना। देखना इसमें बहुत ज़्यादा बच्चों को कन्फ्यूजन होती है। जब टंकी भरी है तब सारे पाइप खोल दिए जाते हैं और टंकी एक मिनट, यहाँ पर ये गलती लिखा हुआ है कि जब टंकी भरी है हाँ तो यहाँ पर ये होगा कि जब सारे पाइप खोल दिए जाते हैं और टंकी पंद्रह मिनट में भरी जाती है। जब टंकी खाली है, भाई भरी है तो भरेगी थोड़े, ठीक है ना? तो जब टंकी खाली है और सारे पाइप खोल दिए जाते हैं तो पंद्रह मिनट में भर जाती है। तो क्या ऐसा मैं लिख दे रहा हूँ आप लोगों को समझने के लिए, ए जो है बीस मिनट में भर सकता है, बी जो है वो चौबीस मिनट में भर सकता है, और जब तीनों पाइप चल रहे हैं तो क्या हो रहा है, पंद्रह मिनट में भर जाता है। आप इसका एलसीएम लेना भाई, एलसीएम कितना होगा 120, ठीक है ना। मैं एफिशिएंसी लिख रहा हूँ छः, इसका पाँच, और जब तीनों को कंबाइंड किया जा रहा है तो एफिशिएंसी कितनी आ रही है आठ। एक बात बताना, ए और बी मिल करके तो ग्यारह थे, जब सी आया तो तीन घट क्यों गए? ठीक है, सी आया तो तीन कम हो गए, यानी कि सी की एफिशिएंसी माइनस तीन है। बात समझ में आ रही है? ए और बी मिलकर के कितने थे, ग्यारह थे, लेकिन जब सी को शामिल किया जा रहा है, देखो यहाँ पर सी है, जब सी भी शामिल हो जा रहा है तो आठ हो जा रहा है, तो ग्यारह से आठ क्यों हो गया, यानी कि तीन घट गया, तीन घट गया तो इसकी एफिशिएंसी क्या होगी, माइनस तीन होगी। चलो, तो सी की एफिशिएंसी माइनस तीन होगी, तो एक बात बताना कि 120 लीटर को खाली करने में टाइम कितना लगेगा, इसे 120 लीटर को खाली करने में टाइम कितना लगेगा, 40 मिनट, ठीक है, 40 मिनट लग रहा है, लेकिन एक मिनट में खाली कितना कर रहा है, दो लीटर, तो टोटल कैपेसिटी कितनी हो गई टैंक की, 80 लीटर हो गई क्या? देखो यहाँ पर पूछा था कि टैंकी की कैपेसिटी कितनी है, तो कैपेसिटी कैसे पता रहेगी, जब किसी का आ, मतलब दिया रहेगा एक्चुअल वैल्यू, कितने लीटर खाली कर रहा है, कितने लीटर भर रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर दिया हुआ था कि एक मिनट में दो लीटर खाली कर रहा है, तो ये आंसर वहीं से आएगा, पहले उसका टाइम निकालना पड़ेगा, जिसका गिवन है उसका टाइम निकालना पड़ेगा। तो हमें यहाँ पर सी का गिवन था तो मैंने सी का टाइम निकाला चालीस मिनट, तो दो का डबल कर दिया, क्योंकि दो लीटर खाली कर रहा था एक मिनट में, तो चालीस मिनट में अस्सी लीटर खाली करेगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। ये कह रहे हैं कि दो पाइप ए और बी एक टैंक को साढ़े सात और पाँच मिनट में भर सकते हैं। एक जो बर्बादी पाइप है, मतलब वो वेस्टेज पाइप है, वो सी जो है चौदह लीटर प्रति मिनट खाली कर सकता है। जब टंकी भरी है सारे पाइप खोल दिए जाते हैं और टंकी एक घंटे में खाली हो जाती है, ठीक है ना। तो देख लेते हैं ए का क्या है, साढ़े सात मिनट का मतलब पंद्रह बटे दो, बी कितना है पाँच, सी कितना है एक घंटे में, ठीक है ना, ये ऐसा। लेकिन सी जो है एक घंटे में लिखा है तो उसे हमने मिनट में बदल लिया, क्योंकि हमारी सारी वैल्यू मिनट में थी। एलसीएम हमने साठ लिया तो इसकी एफिशिएंसी आठ आएगी, इसकी एफिशिएंसी बारह आएगी। देखो अभी तक, अच्छा ये वाला था ए और बी और सी जब मिल रहे हैं तो एक घंटे में भर खाली हो जाती है।
एक बात बताना, अभी तक ए और बी मिलकर के कितने बीस है एफिशिएंसी में। अब साठ से इसको डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, एक, ठीक है ना। बीस थे एक हो गए, यानी कि सी के आने के वजह से उन्नीस घट गई एफिशिएंसी, ठीक है। उन्नीस घट गई है तो टाइम कितना लगेगा आप ज़रा ये बताना, ठीक है। साठ लीटर को खाली करने में टाइम कितना लगेगा, साठ बटे उन्नीस, ठीक है, साठ बटे उन्नीस। तो और एक मिनट में चौदह लीटर खाली हो रहा है तो इतना हो गया, तो टोटल कैपेसिटी ये आ गई, ठीक है। हमने पहले टाइम निकाला, उसके बाद हमने एफिशिएंसी जो चौदह लीटर प्रति मिनट खाली करने वाला है उसका मैंने मल्टीप्लाई कर दिया सी का, ठीक है। तो ऐसे इसको लगाएंगे, बिल्कुल आराम से लग जाएगा। अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है बहुत ही ज़बरदस्त है और इसमें बहुत ज़्यादा बच्चे कंफ्यूज होते हैं और देखना एकदम आराम से ना लग जाए तो फिर कहना, ठीक है ना। इसका हिंदी में ही है, इंग्लिश में नहीं है, ठीक है। बहुत ईजी लैंग्वेज है, आराम से बस समझना, बस बात ध्यान से देखना। देखना डिस्टेंस हमें दिया है 84 किलोमीटर, ठीक है। डिस्टेंस हमें कितना दिया है, 84 किलोमीटर, ठीक है। एक बात देख लेना, डिस्टेंस दिया है क्या, 84 किलोमीटर। 12 मिनट में सत्रह बटे चार टन पानी भरता है, छेद होगा तो जहाज में पानी भरेगा ना, ठीक है ना, यानी कि ये प्लस का काम कर रहा है। और डूबने के लिए 75 टन का पानी सफिशिएंट है, ठीक है ना। जब 75 टन हो जाएगा तो हम मान लेंगे कि डूब जाएगा। तो हमें ये पता करना है कि 75 टन पानी कितने समय में भर जाएगा, ठीक है ना। इसीलिए ये बात दी गई थी। परंतु जहाज में पंप लगे हैं जो एक घंटे में 15 टन पानी बाहर फेंक रहे हैं, यानी कि माइनस कर रहे हैं, ठीक है। तो इसको हम टाइम एंड वर्क से भी लगा सकते हैं, ऐसे भी लगा सकते हैं। तो जब हमें डिस्टेंस दिया गया है, अगर टाइम पता चल जाए तभी तो स्पीड निकालेंगे। कह रहा है कि तट तक पहुंचने में कितने समय, कितने किलोमीटर प्रति घंटे इसकी स्पीड होनी चाहिए। तो हमें जब डिस्टेंस दिया हुआ है तो हमें कुल मिलाकर के टाइम चाहिए कि कितने टाइम में पचहत्तर टाइम, पचहत्तर टन पानी भर जाएगा, उसी के अकॉर्डिंग हम speed equal to distance upon time लगा लेंगे, ठीक है। बिल्कुल आराम से लगेगा। एक बात बताना कि 12 मिनट में कितना पानी भर रहा है, सत्रह बटे चार, ठीक है ना। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ 12 मिनट में भरेगा, कितना भरेगा भाई, सत्रह बटे चार टन। मैं टन नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, इसको अगर पाँच गुना कर दें तो क्या होगा, यहीं पे मैं पाँच गुना कर दे रहा हूँ, पाँच गुना कर दूंगा तो ये क्या हो जाएगा, साठ मिनट, ठीक है। इधर पाँच गुना भी कर दे रहा हूँ तो क्या हो जाएगा, पचासी बटे चार, ठीक है। पाँच गुना मैं क्यों कर रहा हूँ आगे अभी समझ में आ जाएगा। कह रहा है कि परंतु जहाज के पंपों द्वारा एक घंटे में पंद्रह टन पानी फेंका जा रहा है। एक घंटा का मतलब क्या, साठ मिनट। साठ मिनट में खाली होगा, कितना होगा, कितना खाली होगा? पंद्रह टन, ठीक है ना। खाली होगा यानी कि ये बाहर फेंका जा रहा है और ये भर रहा है, प्लस हो रहा है। तो मैं बात करूँ इफिशियंसी क्या होती है, एक घंटे में एक मिनट में जो भी वर्क होता है वो, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये पहला वाला भी एक घंटे का है, दूसरा वाला भी एक घंटे का है। तो आप जरा बताना है कि एक घंटे में हुआ क्या, एक घंटे में पचासी बटे चार भरा और पंद्रह खाली हो गया, ठीक है ना। तो रिजल्टेंट क्या हुआ, देखो पचासी बटे चार भर रहा है और पंद्रह खाली हो रहा है, तो ये कुल मिलकर क्या हो गया, पच्चीस बटे चार क्या होगा, पॉजिटिव में आ रहा है, यानी कि भरेगा। भाई भरेगा तभी तो डूबेगा जहाज, ठीक है ना। चलो अभी हमें टोटल वर्क दिया गया है पचहत्तर टन, ठीक है। तो टाइम क्या होगा, मैं फिर से यहाँ पर लगा दे रहा हूँ, टाइम क्या होगा आप जरा बताना, time equal to total work बटे में इफिशियंसी क्या है, ये कंबाइंड इफिशियंसी पच्चीस बटे चार, चार ऊपर जाएगा, ठीक है ना। तो यह क्या आ रहा है, बारह, क्या आ रहा है, देखो मैंने मिनट में बदला हुआ है तो बारह मिनट आएगा, ठीक है ना। बारह मिनट नहीं, सॉरी, मैंने इसे आवर्स में बदला हुआ है, एक आवर्स, एक आवर्स की मैंने कैलकुलेशन की है, तो ये बारह आवर्स आएगा, ठीक है ना, ट्वेल्व आवर्स, ठीक है। तो एक बात बताना कि 84 किलोमीटर डिस्टेंस है, टाइम है हमारे पास बारह घंटे, तो स्पीड कितनी होनी चाहिए, सात। देख लो, time equal speed equal to distance upon time करेंगे तो क्या आएगा, चौरासी बट्टे बारह मतलब सात आएगा, ठीक है। आंसर क्लियर है, मैं इसको लिखना पड़ेगा, मुझे नहीं लगता कि इतनी छोटी छोटी बात लिखनी पड़ेगी, क्योंकि मुझे मेन टाइम निकालना था, डिस्टेंस दिया हुआ है, टाइम निकल जाएगा तो स्पीड एकदम आराम से निकाल लोगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। ये, ये भी ज़बरदस्त क्वेश्चन है और इसमें बहुत ज़्यादा बच्चे फंस जाते हैं, ठीक है ना। इसको आप लोग ज़रा सॉल्व करिएगा। इस क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से समझना, नहीं तो बात फिसल जाएगी तो फिर मज़ा नहीं आने वाला, ठीक है ना। एकदम आराम से समझना, कूल होके। कह रहा है कि आठ टैप्स हैं, ठीक है ना, कुछ उसमें से फिलर है, कुछ क्या है खाली करने वाले, कुछ इनलेट है, कुछ आउटलेट है, और सबकी इफिशियंसी, इनलेट वाले की इफिशियंसी क्या है, बारह आवर्स में भर सकता है, इफिशियंसी नहीं टाइम दिया हुआ है, ठीक है ना। वन इनलेट क्या कर सकता है, बारह घंटे में भर सकता है, वन आउटलेट क्या कर सकता है, छत्तीस घंटे में खाली कर सकता है। हमने टोटल वर्क यानी कि टोटल कैपेसिटी जो है हमने छत्तीस मान ली, इफिशियंसी क्या आएगी, तीन आएगी, और इसकी इफिशियंसी क्या आएगी, माइनस एक आएगी, क्योंकि ये खाली करने वाला है, आउटलेट है तो, ठीक है ना। अच्छा एक बात बताना कि जब सभी खोले जा रहे हैं, जब सभी टैप खोले जा रहे हैं तो तीन घंटे में भर जा रहे हैं। तीन घंटे में छत्तीस लीटर भरने का मतलब कि कंबाइंड जो इफिशियंसी होगी वो बारह रही होगी, तभी तो तीन घंटे में छत्तीस भरेगा, ठीक है ना? बारह तीन छत्तीस, ठीक है, ये इतनी बात क्लियर होगी। फॉर्मूले पे ना जाओ, फॉर्मूला क्या होता है कि time equal to total work बटे में इफिशियंसी, ठीक है ना? तो टाइम दिया है आपका तीन घंटे और टोटल वर्क क्या है छत्तीस, ठीक है ना? तो यहाँ से क्रॉस करके इधर निकल आओगे तो आएगा। तो इतने सारे काम ना करो, डायरेक्टली पढ़ लो ना। जैसे छत्तीस हमारा टोटल कैपेसिटी है और हमें तीन घंटे में भरना है तो बारह एफिशिएंसी हो गई। एक बात बताना, हमारे पास आठ टैप है, ठीक है ना? आठ टैप हैं तो इसको ऐसे फिक्स करना है कि बारह आ जाए, ठीक है ना? कुछ इसमें से लेना है, कुछ इसमें से, हमें कॉम्बिनेशन बनाना है, ठीक है? तो कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे? जब भी हमें बारह इफिशियंसी चाहिए तो इसकी संख्या, इसका टोटल इफिशियंसी मिला करके बारह से ज़्यादा होना चाहिए। तो चार रहेगा इनलेट तो बारह होगा, हमने पाँच मान लिया, तो पाँच इनलेट करेंगे तो इफिशियंसी क्या होगा? पंद्रह। तो पाँच इनलेट हो गए तो तीन आउटलेट बच गया, तीन आउटलेट होगा तो इफिशियंसी क्या होगी? माइनस का तीन, तो टोटल मिलके बारह आ रहा है। तो इसका मतलब क्या है, पाँच इनलेट हैं और तीन क्या है, आउटलेट है। यहाँ पर इक्वेशन वगैरह कुछ ही ना बनाओ, डायरेक्टली ऐसे ही करो इजीली, ठीक है। आप जरा सोचो, अगर इसको चार समझते तो बारह होता, तो कुछ तो ये घटा लेगा, तो फिर कहाँ से हमें चाहिए? हमें तो टोटल बारह एफिशिएंसी चाहिए थी, इसलिए मैंने इनलेट को बारह से ज़्यादा बनाया, ठीक है ना। चार पा, पाँच छः सात करके सेट कर सकते थे, तो पाँच पे सेट हो गया, ठीक है। छः पर नहीं सेट होगा क्योंकि उस पर ज़्यादा प्लस में आ जाएगा, ठीक है। चलो ये अब इस आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। ये है हमारा, कह रहा है कि ए और बी बीस और तीस मिनट में भर सकते हैं, ठीक है ना। सी से पंद्रह मिनट में खाली कर सकता है। एफिशिएंसी इनकी कितनी आएगी? तीन आएगी, दो आएगी और माइनस का चार आएगी, ठीक है ना। इसकी एफिशिएंसी क्या आएगी? माइनस का चार है ये वाला, ठीक है। कह रहा है कि सभी पाइप बारी बारी से खोले जाते हैं, पहले ए खोला जाता है, फिर बी खोला जाएगा, फिर सी खोला जाएगा, ठीक है ना। तो हम देखेंगे कि इस तीन मिनट में हुआ क्या, ठीक है। तीन मिनट में हुआ क्या? जब ए गया तो क्या हुआ? तीन भर के आया। बी गया तो क्या हुआ? दो भर के आया। और जब सी गया तो क्या हुआ? चार खाली करके आ गया, ठीक है ना। तो इससे तीन मिनट में हो क्या रहा है? तीन भरा, दो भरा और चार खाली हो गया, मतलब पांच भर के चार खाली हो गया, तो हुआ क्या? पांच भर के चार खाली हो गया तो हुआ क्या? एक, एक बच गया ना, एक भर रहा है, ठीक है ना। देखो यहाँ पर तीन भरा, दो भरा, पांच भरा और चार खाली हो गया, तो कुल मिलकर क्या हुआ? तीन मिनट में, एक बात याद रखना, ऐसे ही लिखना, तीन मिनट में क्या हो रहा है? एक भरेगा, हमें भरना कितना है? साठ। तो साठ भरने के लिए इधर भी साठ से मल्टीप्लाई और इधर भी साठ से मल्टीप्लाई। साठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो 180 मिनट आएगा, या बोलो तो तीन घंटे। That is the answer. ठीक है, एकदम आराम से, बिल्कुल आराम से लग जाएगा। तो ये रहा pipe and cistern का बेसिक से क्वेश्चन, बेसिक से लग रहे हैं। और अगले वीडियो में हम कुछ एडवांस क्वेश्चन भी लेके आएंगे और प्रैक्टिस के लिए बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन लाने वाले हैं। तो बेसिक वीडियो आप देख लो, उसके बाद एडवांस देखोगे तो मज़ा आ जाएगा। और उसमें यकीन मानो ऐसे इतने अच्छे क्वेश्चन होंगे कि मज़ा आ जाएगा, सच में मज़ा आ जाएगा। और अगर ये वीडियो समझ में आ गई है तो लाइक और शेयर ज़रूर करना, ठीक है ना बच्चों। और इस समय फ़िलहाल गोल्डन टाइम है, आप लोग पढ़ा करो। अगर आप आज नहीं पढ़ोगे तो कब पढ़ोगे? जब क्लासेस चलने लगेगी तो पढ़ने का ऐसे ही टाइम नहीं मिलेगा। अभी तो फ़िलहाल कहीं बाहर भी आना जाना नहीं होगा, तो इसलिए आप आराम से घर पे बैठ के बिल्कुल अच्छे से पढ़ सकते हो, ठीक है। तो जो लोग, अ, RRB का फॉर्म भर रहे हैं वो भर लें अभी जल्दी से, बाद में साइट वाइट का पता नहीं चलता है, ठीक है ना। चलिए इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you.